Hello everyone, welcome to KashKitchen. आज हम बनाएंगे Christmas special caramel bread popcorn. ये रेसिपी बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी और ये Christmas के लिए ideal dish होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो KashKitchen को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। CARAMEL BREAD POPCORN बनाने के लिए हमें चाहिए Bread छः स्लाइसेस, चीनी आधा कप, वनीला एसेंस एक चौथाई टीस्पून, बटर दो टेबलस्पून, BAKING SODA चुटकी भर, सफ़ेद तिल एक टेबलस्पून। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। सबसे पहले एक नॉन स्टिक पैन को लो फ्लेम पर गर्म कर लें। अब इसमें तिल डालकर दो मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लें। और इसे एक बोल में निकाल लें। अब Bread स्लाइसेस लें और इनके कॉर्नर्स को काट लें। अब Bread स्लाइसेस को छोटे छोटे क्यूब्स में काट लें। आप इसके कॉर्नर्स को फेंके ना, आप इससे Bread क्रम्स बना सकते हैं। अब पैन में Bread क्यूब्स डालें और उन्हें तीन से चार मिनट तक रोस्ट कर लें। इसे लगातार चलाते रहें। देखिए ये इस तरह से Crispy हो जाएंगे तो अब इन्हें प्लेट में निकाल लें।
अब सेम पैन में लो फ्लेम पर बटर डालें और उसमें चीनी ऐड करें और उसे लगातार चलाते रहें। ध्यान रखें, इसे लगातार चलाते रहें ताकि चीनी नीचे ना लग जाए। अब जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए तो उसमें वनीला एसेंस डालें और उसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें बेकिंग सोडा डालें और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। लीजिए, Caramel तैयार है। अब फ्लेम बंद कर दें और रोस्ट किए हुए Bread क्यूब्स को उसमें डालें और Caramel में अच्छे से कोट कर लें। अब इसमें सेसमे सीड्स डालें और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। सेसमे सीड्स डालने से इसका फ्लेवर और भी अच्छा आता है। अब इन्हें एक प्लेट में जल्दी से निकाल लें और अच्छे से स्प्रेड कर दें और उन्हें ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद अब इन क्यूब्स को आपस में अलग कर दें।
लीजिए, CARAMEL BREAD POPCORN तैयार हैं। ये बहुत ही क्रंची और Tasty बनते हैं। इस Christmas में आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।